यह रहमान रहीम, on the demand of Purnima Chandra, यह problem differential calculus से है, और successive differentiation chapters से, problem है, if y is equal to 10 inverse x, find yn, yn means होता है, कि y का n bar differentiation कर दिया जाए, x के respect में, तो उसे yn, जिसे sort में d, n, y से भी denote करते है, इसकी value हमको find करना है, तो इसे निकालने के लिए, हमें सबसे पहले तो, इसका एक बार differentiation कर देंगे, y1 का, y1 मतलब, dy over dx, एक बार इसलिए क्योंकि अभी हमें कोई formula नहीं मालुम है, इसे direct n bar differentiation हम, इसका कर सकें, तो पहले एक बार differentiation कर दिया जाएगा, और वो, देखी क्या मिल होता है, और य की value 10 inverse x है, और 10 inverse का difference है, बाना पान 1 प्लस x square होता है, इस y1 की value आ गई है, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, बाना पान x square और यह 1 है, इसे ऐसे लिख देंगे, प्लस का बन है, माइनस का 1, क्योंकि ब्रेकेट को लिखा जाएगा, और इस माइनस 1 को लिखा जा क्या identity जब apply करेंगे, तो एक bracket में यह add हो जाएगा x plus i, और दूसरे bracket में subtract हो जाएगा x minus i, इसका में n-1 times of differentiation करना है, तो n y का differentiation मिल जाएगा, तो इसके लिए इसका अगर differentiation करने जा रहा है, तो इसका partial fraction में अगर resolve कर देंगे, तो आसानी से कर सकेंगे, तो चुकि इसकी दो दोनों की पावर एक है, तो direct partial fraction इस तरीके से कर सकते हैं, तो यह plus बाला पहले लिख दे हूं, minus बाला बात में लिख दे हैं, इनका difference देखिए कितना आएगा, यह minus से sign change हो जाएगा, minus करने पर यह cancel हो जाएगा, तो 2i का इनका difference है, इसमें से यह घटा दिया, minus कर दिया, तो आपान में कर दें, 2i, और फिर जो negative बाला है, उसको हम पहले लिख देंगे, यह एक माइनस आई, और यह positive बाला है, इसको बात भी लख देंगे, और between sign minus लगा देंगे, यह x plus i, और फिर यहाँ पर, जोगी, एक बार differentiation आगी, हमें, n-1 ताइम और कर देंगी, differentiation, एक बार प n-1 ताइम सगर differentiation करना जाते हैं, तो यह value हो जाएगी, n-1 ताइम differentiation करना जा रहे हैं, तो by 1 का, तो right hand side में भी n-1 ताइम differentiation करेंगे, और right hand side में है, 1 upon 2i तो यह बाहर था, और वेक इत में था, 1 upon x minus का i, और minus 1 upon x plus का i, यह दो फिक्टर थे, और इसको अंदर ले जाएंगे, यह दो जाएंगे, 1 upon 2i जो constant है, सुट हम इसे पहले ही बाहर लेक लेते हैं, और इसको जब अंदर ले जाएंगे, तो d n-1 apply हो जाएगा, यहाँ पर, यह यह दो यह दो भी apply हो जाएगा, बन अपन x plus i से, अब हम देखेंगे, इस का हमें differentiation किस तरीके से करना है, कौन से formula का इस्तेमाल करना है, और left hand side में यह एक बाहर हो रहा था पहले से, n-1 times over किया, जैसे पहले बता चुके हैं, तो इसका n बाहर हो जाएगा y का x के respect में, जो इसकी value में find करनी है, तो इसके लिए, यह value up solve कैसे करें, इन दोनों में, एक ही formula लगाएंगे, वो यह है, कि n बाहर हो x के respect में, ax plus b का, तो इसकी formula हम लोग जानते है, इसकी value होती है, minus 1 to the power n, factorial n, और यहाँ पर, जो x को coefficient है, a, उसकी power n, अपान में जो भी break it है, ax plus b, उसकी power हो जाएगी, n plus 1, बस यह धान रहे कि, यहाँ पर जो formula रिखा, वो n by differentiation के लिए हमने लिखा, जैसे होता है, लिखा इन दोनों में, यह formula यहाँ पर use होगा, तो left-hand side में, जो yn की value निकलना है, is equal to 1 upon 2i, और यहाँ पर यहाँ पर यह इस formula को लगाएंगे, तो minus 1 की power पर हो जाएगी, चुकि हमें, n minus 1 times differences करना है, और factorial में भी n minus 1 होगा, और यहाँ पर x को coefficient 1 है, तो 1 की power हो जाएगी, n minus 1, whole upon मे ax, ax का मतलब यह पूरा बेकर जो भी था, जो कि x minus i है, यहाँ पर उसकी power, n plus, जो कि यहाँ पर n plus 1 है, और हमारा, यहाँ पर है, चुकि n बार differentiation करना है, तो n plus 1 power आई थी, यहाँ पर, तो यहाँ पर n minus 1 है, तो एक power कम हो जाएगी, तो n power only रह जाएगी, n power यहाँ पर रह ज minus 1 और whole upon में, जो विरेकट है यहाँ पर, उसको लिखेंगे x plus i और इसकी power n हो जाएगी, इन दोनों में जो constant, sorry, जो common है उसको यहाँ पर बाहर लिख ले रहे हैं, तो formal है minus 1 की power n minus 1, factorial n minus 1, और upon में, into 1 की power, 1 की power n minus 1, और upon में 2i है, और जो बच रहा है, वो 1 upon x minus i की power n होगा minus 1 upon x plus i की power n हो जाएगा, अब यहाँ पर यह करते हैं कि, यह 1 की power कितनी होगी, 1 ही दाएगा, तो yn की value हो जाएगी, minus 1 की power n minus 1, factorial n minus 1, और इसलिए 1 का into carrying तो यही आ जाएगा, तो इसको यहाँ पर इतना लिखा रहने दिया, इतना भी हमारा answer हो गया, लेकिन अगर इसको हम real form में लिखना चाहें, तो इसकी value को देखें, यह actual में really होगी, तो इसलिए हम इसको real form में कर लिखना चाहें, तो इनके polar form पहले लिख देते हैं, इन दोनों के लिए एक ही polar form, एक ही value लिखना पड़ेगी, यह real part x, इसको r cos theta मालने हो और यह imaginary part, यह i का coefficient है, वो यहाँ पर 1 ह इसमें भी 1 माल सकते हैं, तो इस 1 की जगा पर r sin theta रख देंगे, इन दोनों ही values में, तो n बार डिफरेंस इसे चल ला है, minus 1 की power n, minus 1 factorial, n minus 1 whole upon में 2i, और यहाँ पर जब x की value की जगा पर r cos theta रखेंगे, ताकि यह complex number polar far में convert हो जाए, और इस 1 की जगा पर रख देंगे, r sin theta cos की power n है, minus 1 upon, यही काम में right hand side में भी करना है, r cos theta रख प्लस i into r sin theta और whole power यहाँ पर n है, इन दोनों में से r की power, r जब बाहर लेंगे, तो power total की n है, तो n power यहाँ से बाहर निकल आएगी, बाकि सब हम चीजे ऐसी note कर दे रहे हैं, जो कि यहाँ पर लिखी हुई है, कोई change न sin theta हो गया, उसकी power n, minus, इसलिके इसमें भी हम common ले लेंगे, तो r की power n हो जाएगा, और यह cos theta प्लस i sin theta और whole power n हो जाएगा, हम चाहें तो यहाँ पर euler formula लगा दें दोनों में, तो euler formula से value रखेंगे, और इन दोनों में से r की power n बाहर common आजाएगा, तो y n की value चल ले, अगल हमने बोला था, r की power n common ले लेंगे, पीछे देख लेंगे आप लोग, तो यह value बचेगी, उसको यहाँ पर लिखी हुए है, यह value और यह value तो इस value को हम पहले लख रहे हैं, और euler formula से value e की power i theta के बराबर होगी, तो minus के बाद वाली value को पहले लेख रहे है, बना पान e की power i theta और उसकी total की power n है, तो n लगा दिया, और इस वाली value में अगर यह between sign minus आजाएगे, तो e की power minus i theta की value है, तो e to the power minus का, यह i theta है, उसकी power n के बराबर है, और बेकिट जब open यहाँ पर करेंगे, तो बेकिट के अंदर और बाहर की power का multiplication हो जाता है, तो उस multiplication को हम लोग कर देंगे यहाँ पर multiplication करने के बाद में, e की power minus i n theta हो जाएगे, इसी तरीके से यह value, e की power i n theta हो जाएगा, और इसको उपर ले जाएगी, तो power जो minus होगी, वो plus हो जाएगी, plus बाली, minus हो जाएगी, हम इसको numerator से denominator में पहुचाने वाले हैं इस टर्म को, तो e की power, e की minus हो जाएगी, i n theta और यहाँ पर यह हो जाएगा, e की power, e की power minus का हो जाएगा, i n theta, और यह theta है हमारा, जो e की power में ही है, सब कुछ, इसमें 2y जो बाहर है, इसको अंदर ले जाएगा, इसके साथ में, तो minus 1 की power n minus 1, factorial n minus 1, अपान में r की power n, और यह e की power i n theta, और minus e की power minus i into n theta, और whole अपान में 2y, तो यह definition होती है, sine z की definition होती, e की power i z minus e की power minus i z upon 2y, तो इस definition का यूज करते हुए, इस value को हम sine की formula ले देंगे, तो minus 1 की power n minus 1, factorial n minus 1, और यह value हो चुकी है, sine, यहाँ पर z की जगाँ आपर देखे, n theta है, तो यहाँ पर n theta है जाएगा, और यहाँ पर r to the power n है, क्योंकि देखे, यहाँ से अगर हम यह value शुरुवात में मानी थी, 1 is equal to r cos theta, यहाँ 1 is equal to r, sorry, sine theta, तो r sine theta से यहाँ पर sine r की value अगर निकालेंगे, तो 1 upon sine theta हो जाएगी, r की value, तो इस r की value को यहाँ सब पर पुट करेंगे, तो minus 1 ki power n minus 1 factorial n minus 1 sine n theta, और r की value मान On सांच Theta करेंगे, उसकी power n है, तो जब bracket हटाएगी, तो 1 की power v n हो जाएगी और sine की power v n हो जाएगी, तो minus 1 की power n minus 1 factorial n minus 1, sine n theta, यहाँ पर one की power n हो जाएगी और sine theta की power, sine theta की power vn हो जाएगी, इसको, क्योंकि यह देखने double upon में है, तो sin का उपर जाके multiplication हो जाएगा, minus 1 की power n minus 1 factorial, n minus 1 sin, n theta और sin की power हो जाएगी, theta, sin की बार n और theta, sin की power n हो जाएगी, total की power लेगी तो इसका उपर जाके into हो चुका है, और इतना complete हो चुका है, और यहाँ पर theta हम बताने के लिए, बता दें कि भी है theta कितना है, यहाँ पर हम लोगों जहाँ माना था, तो इसको अगर divide करेंगे, यहनि r sin theta को, r cos theta से जब divide करेंगे, तो r sin theta की value 1 थी, और r cos theta की value x थी, तो r से r cancel हो जाएगा, sin upon cos की value 10 theta होती है, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं, कि 10 theta की value 1 upon x, sin upon cos 10 बन गया, 1 upon x, 10 theta 1 upon x हो गया, य और उसके according जो है, जो y n पूछा गया था, इसके value minus 1 की बार n minus 1, factorial n minus 1, sin n theta, और sin की बार n theta गया, thank you very much indeed for listening me, वाकुरो दावाना, alhamdulillahi rabbil alameen